इस वक्त बड़ी खबर सामने आ रही है। मुख्यमंत्री सीएम सुक्खू कोरोना पॉजिटिव होने के बाद धर्मशाला के तपोवन में 22 से लेकर 24 दिसंबर तक प्रस्तावित विधानसभा का शीत सत्र स्थगित कर दिया गया है। सुक्खू पाँच दिन हिमाचल सदन दिल्ली में क्वारंटीन रहेंगे, उसके बाद फिर से उनका कोरोना टेस्ट लिया जाएगा। सुक्खू का कोविड टेस्ट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सोमवार को प्रस्तावित भेंट से पहले लिया गया। रिपोर्ट पॉजिटिव आने की वजह से वे मोदी से नहीं मिल पाए। सोमवार शाम साढ़े पाँच बजे राजभवन शिमला में प्रोटेम स्पीकर चंद्र कुमार के शपथ समारोह में भी सुक्खू शामिल नहीं हो पाए। बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री में कोविड संक्रमण के लक्षण नहीं हैं। एहतियात के तौर पर उन्होंने खुद को क्वारंटीन कर लिया है। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के कोविड पॉजिटिव आने के बाद मंत्रिमंडल के गठन में देरी हो सकती है। सुक्खू ने कहा कि शीत सत्र के बाद ही मंत्रिमंडल का गठन होगा। प्रदेश में वर्तमान में मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री की ही ताजपोशी की गई है।